Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
हेलो एंड welcome दोस्तों, आप सभी का स्वागत है study I Q I A S में। मेरा नाम है शेखर चौधरी और आज का जो टॉपिक है हम कवर करने जा रहे हैं public administration सीरीज़ में, वो है कि major functions of district collector हैं क्या। तो वैसे तो देखिए ये जो टॉपिक है इसके ऊपर पी एच डीज़ भी हैं और किताबें भी लिखी जा चुकी हैं बहुत सारी और बहुत ज़्यादा मटीरियल है, परंतु इसमें कुछ महत्वपूर्ण जो कार्य हैं वो मैंने आज के लेक्चर में उनका समावेशन किया है। I have included them. और एट द सेम टाइम क्योंकि मुझे प्रैक्टिकल अनुभव है सब डिविजनल लेवल पे काम करने का, मैं 2015 के यूपीपीसीएस बैच का अधिकारी रह चुका हूं। उसके बाद त्यागपत्र देने के बाद मैं संपूर्ण रूप से शिक्षा के क्षेत्र में हूं और परीक्षाओं की तैयारी में आप जैसे स्टूडेंट्स को मदद करता हूं। तो ये टॉपिक बहुत लंबा तो मैं नहीं खींचना चाहूँगा, शॉर्ट में कॉम्पैक्ट रूप में आपको पूरा बताऊंगा और अपने पर्सनल अनुभव भी उसमें ऐड करूंगा। तो इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और मेजर फंक्शंस जो हैं district collector के वो मैं आपको बताता हूं। साथ में एक चीज़ और है कि district collector, district magistrate, development commissioner, कई नामों से ये पद को जाना जाता है। इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो लाऊंगा और आपको स्पष्ट रूप से बताऊंगा कि क्यों ऐसा है कि district collector, district magistrate, DC अनेकों अनेक नाम से इसको जाना जाता है और क्या ओवरलैपिंग फंक्शंस हैं या कौन से ऐसे फंक्शन हैं जो कलेक्ट्रेट के अंदर आते हैं, कलेक्टर के अंदर आते हैं और मैजिस्ट्रेसी के क्या फंक्शंस हैं। ये आएगा नेक्स्ट ऑफ द लेक्चर्स में। अब इस लेक्चर को आगे बढ़ाते हुए हम बात करते हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण जो एक फंक्शन है वो है रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन। अब देखिए रेवेन्यू का मतलब ये है कि सरकार, जो राज्य सरकार है वो क्या करती है, मेनली लोगों से, जो किसान हैं उनसे भी वे अन्य तरीके के अन्य देय होते हैं वो लेती है। तो रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है जो कि district collector के अंतर्गत आता है। और यहाँ पर जो आप ये नक्शा देख पा रहे हैं ये है एक गांव में खेतों का नक्शा। अगर आप कभी ग्राउंड पे जाएंगे, जब स्वयं आईएएस अधिकारी एसडीएम बनेंगे तो आप ऐसे नक्शों को देखेंगे और ये सर्पाकार चलता है, ऐसे करके नंबर्स होते हैं। यहाँ पर देखिए ये नंबर 150, 152, 51, 53, 54, 55, 156, 7, 159, 60, 63 ऐसे करके होते हैं, ऊपर से नीचे नहीं, ऐसे करके चलते हैं। देखिए 46, 47, 48। तो इसको बोलते हैं हिंदी भाषी क्षेत्रों में, जैसे कि मैं मुरादाबाद डिस्ट्रिक्ट में पोस्टेड था उत्तर प्रदेश की, तो सजरा बोला जाता है, मैप है ये। और ये लेखपाल अमीनों के पास भी रहता है, जो लेखपाल पटवारी जिन्हें हम बोलते हैं, और वो इससे चिन्हित करते हैं कि कहाँ पर कौन सा खेत है, उसका साइज क्या है और उसी के अनुसार रेवेन्यू देना होता है। तो अमीन नाम का जो एक कर्मचारी, एक जिसको हम कहेंगे स्ट्रीट लेवल ब्यूरोक्रेसी का व्यक्ति होता है अमीन।
वह व्यक्ति उगाही करने या फिर लोगों से रेवेन्यू लेने जाता है। और कई तरीके के और भी देय होते हैं, कई तरीके के और भी ड्यूज होते हैं जो, अ, district administration, district कलेक्टरेट के माध्यम से क्या होता है उसको लिया जाता है। जैसे कि बहुत सारे ऐसे, अ, देय हैं, ऐसे ड्यूज होते हैं, जैसे कि बैंक्स हैं। अगर बैंक्स क्या करते हैं, लोन देते हैं लोगों को और वो लोन चुका ना रहे हों तो उसके बाद ये तहसील पे भेज दिया जाता है डीएम के माध्यम से, तहसील स्तर पे आ जाता है, क्योंकि डीएम तो सभी चीज़ों का हेड है। तहसील स्तर पे यह कार्य जो है यह भी आपका कलेक्शन ऑफ ड्यूज में आता है। तो बहुत सारे काम हैं, छोटे में अगर मैं समझाऊं तो बहुत बड़ा share of revenue state government के पास आ रहा है खेतों में किसानों से भी हर फसल पे लिए जाने वाला रेवेन्यू का। इसके अलावा आप देखें एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेसी और maintenance of law and order, another very important function. तो मजिस्ट्रेसी जो है यहाँ पर आप जुडिशियल मजिस्ट्रेट से इसको कंपेयर ना करें, ना ही कंफ्यूज हों। जुडिशियल मजिस्ट्रेट जो हैं वो जज होते हैं, जो कि ज्यूरिस्प्रूडेंस उनका काम है। जज, अ, की भूमिका में वो जो आईपीसी, सीआरपीसी या स्टेट लॉज के तहत लोग पकड़े जाते हैं उनको सजा करते हैं। यहाँ पर है एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, ये क्या है, लॉज को एग्जीक्यूट कराने के समय मजिस्ट्रेसी की पावर दी जाती है। और जैसे सीआरपीसी में बहुत सारी पावर्स हैं, जैसे धारा 144 ही आपने सुनी होगी, तो ये धारा 144 ऐसी जो धाराएँ हैं वहां पर सीआरपीसी में भी प्रोविजंस हैं, ये ही मजिस्ट्रेसी के कार्य हैं। मेला ड्यूटी में जाना, कहीं पर, अ, अगर स्थिति हो जाए तो फायरिंग भी कराना यदि स्थिति आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है, जहां पर दंगे हो रहे हैं, या फिर किसी रास्ते को रुकवाना, वन वे बनाना किसी भी रास्ते को, ये सब क्या है, मजिस्ट्रेसी के पावर्स के तहत ही आता है। इसके साथ लॉ एंड ऑर्डर जो ड्यूटीज हैं, भारत में, भारत जैसे जटिल देश में लॉ एंड ऑर्डर की बहुत समस्याएं रोजमर्रा की जिंदगी में देखने को मिलती हैं। जैसे कि वेरी रिसेंटली आपने देखा कि रामनवमी के प्रोसेशन थे और वहां पर कुछ दो समुदायों के बीच में आपसी मनमुटाव, आपसी एक, अ, वैमनस्य का भाव पैदा हो गया, and we saw there was some stone pelting and also there was the some people got injured, police also lathi charge. ये सारे जो काम हैं, चाहे वो मेला अधिकारी के रूप में वो मेला ड्यूटी में जाते हैं, या फिर, अ, जो, अ, आपको मैंने बताया मेजर त्योहार है, ईद है, दिवाली है, दशहरा है, यहाँ पर चीज़ों को मेंटेन करना। इसके अलावा कोई वीआईपी मूवमेंट है, वहाँ पर चीज़ों को मेंटेन करना, कोई बड़े आयोजन है, अ, किसी भी, अ, क्षेत्र में उनको मैनेज करना। तो मजिस्ट्रेसी की पावर है, maintenance of law and order पूरी जिम्मेदारी किसकी है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की है। इसी के साथ अगर आप देखें जहां पर सुपरिटेंडेंट सिस्टम ऑफ पुलिस है, वहां पर पुलिस जो एसएसपी है वो भी एक तरीके से डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को रिपोर्ट कर रहे हैं और ओवरऑल जिम्मेदारी लॉ एंड ऑर्डर की डीएम डिस्ट्रिक्ट कलेक्ट्रेट की है और साथ में जो आपकी अन्य जिम्मेदारियां हैं विद इन द पुलिस विभाग को संभालना वो एसएसपी महोदय कर रहे हैं। तो दोनों के सहयोग से क्या होता है, ये कार्य संपन्न हो पाता है। जहां पर कमिश्नरेट सिस्टम है वहां पर पुलिस के पास ज़्यादा पावर है, वो हम अलग लेक्चर में कवर कर लेंगे कभी आपको समझाने के लिए। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मैंने रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन के तहत आपको एक सजरा, एक मैप समझाने की कोशिश करी और साथ में यहाँ पर डीएम साहिबा हैं, ये लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को देख रही हैं, कहीं पर कोई चीज़ होने वाली है तो ये सेक्टर वाइज लोगों को ड्यूटी का एलोकेशन कर रही हैं। अन्य एसडीएम व अन्य अधिकारी यहाँ पर हैं, साथ में इस किसान के साथ भी कुछ बात हो रही है। तो ये रोज़मर्रा के कामों में एक डीएम के आता है, क्योंकि रोज़ ही ऐसी स्थितियां बनती रहती हैं कि जिसमें डीएम को भी, जो district collector हैं, डीएम हैं, उन्हें भी सड़क पे जाना पड़ता है, ग्राउंड में जाना पड़ता है। अब इसी के साथ एक आपको मैं और सूचना दे दूं कि हमारा Public Administration का बैच जल्द ही, बहुत ही जल्द 21 April 2023 से शुरू हो रहा है और इसको आ, इसको मैं as an faculty member resource person इसमें आपको पढ़ाऊंगा। ये एक बजे से रोज शुरू हुआ करेगा। साथ में यहाँ पर हम पूरी क्लासेस आपको कराएंगे, साथ में बहुत ही इन डेप्थ टेस्ट सीरीज कराएंगे जिसमें टोटल मिला के 12 टेस्ट होंगे, 8 सेक्शनल टेस्ट होंगे और 4 फुल लेंथ टेस्ट होंगे। 8 सेक्शनल टेस्ट होंगे section wise, paper one paper two और 4 फुल लेंथ टेस्ट होंगे। और आ, ये लाइव क्लासेस होंगी। अगर आपको Public Administration के साथ अपनी तैयारी करनी है और जल्द ही अफसर बनने के सपने को साकार करना है तो आप एससी लाइव कोड का यूज करके बहुत ही कम दामों में ये कोर्स अवेल कर सकते हैं। क्योंकि मैं एकेडमिया में Public Administration का स्टूडेंट भी रहा हूं और अभी पीएचडी कैंडिडेट भी हूं पब्लिक पॉलिसी का, और साथ में नेट जेआरएफ भी हूं, और मुझे ग्राउंड पे सब डिविजनल लेवल पे काम करने का अनुभव है। मैं आपको बहुत ही उत्कृष्ट ढंग से Public Administration पढ़ाऊंगा और आपके सिलेक्शन में अपनी सहभागिता निभाऊंगा। आगे बढ़ते हैं, इसको ध्यान रखिएगा, एससी लाइव से प्राइजेस स्लैश होने लगेंगे, इसका उपयोग करिए। तीन और एक चीज जो याद रखनी है आपको, 21 अप्रैल। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो लाइसेंसिंग और रेगुलेटरी अथॉरिटी भी होता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, district collector कई चीजों में। तो ये इसका क्या मतलब है कि बहुत तरीके के लाइसेंस होते हैं जो जो आपको डिस्ट्रिक्ट लेवल पे दिए जाते हैं, और रेगुलेटरी भी फंक्शन है, मतलब चीजों को रेगुलेट करना। जैसे सिनेमा सिनेमाओं के लाइसेंस हैं।
या फिर आपका लाइसेंस है बार, या फिर आपका यहाँ पर एक परफॉर्मा दिखाई दे रहा है form of renewal of licence. कहाँ चीज़ का है ये? ये है वेपन के licence, arms licence for individual, district magistrate. यहाँ पर आपको एक, एक मोहर भी लगी हुई दिखाई दे रही है, तो ये नाम है इनके हटा दिए गए हैं, वो सही है, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो आप ये देख पा रहे हैं कि ये जम्मू कश्मीर से रिलेटेड एक क्या था, परफॉर्मा था और एक लाइसेंस दिया गया था। तो जो वेपन्स के लाइसेंस हैं, वेपन्स के लाइसेंस हैं वो भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट देते हैं। सिनेमा, बार, कसिनो, ऐसे लाइसेंस भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट देंगे। और साथ में रेगुलेटरी, इनका रिन्यूअल कराने का काम, इनको ध्यान रखना, रिन्यूअल कराना एनुअली, सो वो भी करते हैं। मैं अपनी ड्यूटी में मुरादाबाद डिस्ट्रिक्ट में ऐसे गन हाउसेज में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास से जब ऑर्डर आया, इंस्पेक्शन करने जा चुका हूँ। तो वेपन के केस में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को बहुत ही अधिकार हैं, वो अपने निचले कर्मचारियों से, एसडीएम व अन्य तहसीलदारों से समय समय पे ऐसी जांच कराते रहते हैं जो वेपन्स की शॉप हो उनमें कितने कार्ट्रिजेस हैं, कितने बंदूकें हैं, और लोगों को चुनाव के समय ऐसे जितने भी उनके पास वेपन है इंडिविजुअल रूप के रूप में, वो वापस भी माल खाने में दर्ज भी कराने होते हैं, ये भी प्रबंध है। तो ये सारा काम कौन कर रहा है? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास से हो रहा है। इसके अलावा इलेक्शंस ड्यूटी में बहुत ही इंपॉर्टेंट काम है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, district collector का, और पूरी ही जिसे हम कहेंगे प्रशासनिक अमले का। There is a big duty of the district magistrate that he has to play, district collector that he has to play. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं लोकसभा पोल्स रिटर्निंग ऑफिसर की भूमिका निभाता है district collector. रिव्यूज प्रिपेयर्डनेस, तो अपने क्षेत्र में किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी में, पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक एग्जाम्पल के तौर पे मैंने इसको लिया है, यहाँ पर आप जो देख पा रहे हैं एक एग्जाम्पल। तो जहाँ भी लोकसभा के चुनाव होते हैं वहां पर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, district collector ही क्या होता है, रिटर्निंग ऑफिसर होता है। और जहां पर एमएलए के चुनाव होते हैं विधानसभा के, वहां पर एसडीएम्स रिटर्निंग ऑफिसर होते हैं। पूरा प्रिपेयर्डनेस और बूथ लेवल तक चीज़ों को दुरुस्त रखना, मीटिंग कराना, इसके साथ साथ ट्रेनिंग कराना, इसके साथ साथ ईवीएम की व्यवस्था करना और लगातार संवाद, लगातार कम्युनिकेशन बनाए रखना with Election Commission of India, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट काम है। और इस समय जब इलेक्शन होते हैं पूरे के पूरा जो गवर्नमेंट मशीनरी है, एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी है, वो किसके अधीन आ जाती है? वो आ जाती है आपके इलेक्शन कमीशन के अधीन। तो this is a tough time and everybody All of the officers are on the toes, बहुत ही मेहनत वाला काम होता है। साथ में डिजास्टर मैनेजमेंट के बारे में आपने बहुत कुछ सुना होगा। रिसेंट टाइम्स में भी हमारे देश में डिजास्टर्स लगातार होते रहे हैं। हमने देखा है उत्तराखंड में अगर हम बात करें तो ट्रेजेडी ऑफ केदारनाथ हुई थी, उसके बाद एक साल डेढ़ साल पहले ही वहाँ पर एक डैम बर्स्ट हो गया था और ऐसी घटनाएं आपको देखने को मिलती हैं। साथ में अगर हमें मानसून टाइप का हमारा वेदर है तो मानसून के समय हमारे हम ये देखते हैं कि फ्लड्स की स्थिति बहुत ज़्यादा होती है। और मेरा अपना भी अनुभव है क्योंकि मैं मुरादाबाद डिस्ट्रिक्ट में था और आ, मैंने ये देखा वहाँ पर रामगंगा नाम की नदी है, तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और एसडीएम, तहसीलदार और पूरा तहसील प्रशासन ये सारा का सारा एक साथ काम करता है जब भी हमें देखने को मिलता है कि कहीं भी कोई त्रासदी आई है या डिज़ास्टर हुआ है। तो ये एग्जाम्पल है उस Orissa state disaster management authority का एक मैंने एग्जाम्पल लिया है। ये कहीं थोड़ा बहुत अलग हो सकता है स्टेट टू स्टेट, पर आप ये देख रहे हैं कि स्टेट लेवल से नीचे जब चीज़ें आ रही हैं तो district collector ही क्या होता है, डिस्ट्रिक्ट डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का हेड होता है और सारे के सारे चीज़ों को कोऑर्डिनेट कराने का उसका कार्य होता है। तो यहाँ पर ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर्स हैं और डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी सेंटर है, तहसीलदार नोडल एनजीओ है, फ्लड रिलीफ में, साइक्लोन रिलीफ में ये एक मॉडल के तौर पे बताया जा रहा है, पंचायतों का भी यूज़ करा जा रहा है। अल्टीमेटली बात कहने की ये है, जिला परिषद हो या इमरजेंसी सेंटर हो, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डिजास्टर मैनेजमेंट का लिंच पिन है वो district collector ही है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ही है, और वो बड़ी ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं प्लानिंग में, कोऑर्डिनेशन में, एग्जीक्यूशन में और जनता जनार्दन को हेल्प कराने में, चाहे वो बोट्स पहुंचानी हो, चाहे उनका इवैक्यूएशन करना हो, या फिर वहाँ पर फूड आइटम्स की डिलीवरी हो, या फिर वहाँ पर मेडिसिन्स की डिलीवरी हो, वहाँ पर बच्चों को सुविधाएं देने की बात हो, या फिर फ्लड्स हो जाने के बाद बीमारियां ना फैलें, ऐसी चीज़ों को भी चीफ मेडिकल ऑफिसर व अन्य जो मेडिसिन से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड जो लोग हैं, अफसरान हैं, उनके द्वारा ये कराते हैं संपन्न। आगे हम बात करते हैं फूड एंड सिविल सप्लाईज की बात करें हम। फूड सप्लाई आपको पता है भारत में तो बड़ी योजना भी चल रही है अन्न से रिलेटेड, और इसके अलावा फूड सप्लाई पीडीएस जो है, जैसे अभी भी प्रधानमंत्री जो गरीब कल्याण अन्न योजना है उसमें आप सभी को पता है 80 करोड़ लोगों को ये अन्न पहुंचाया जा रहा है और हर महीने।
मंथ आफ्टर मंथ और रेगुलर डिलीवरी जो होती है, ठीक है, वो कैसे संपन्न हो पाती है। सो, मुझे अनुभव हुआ इन पीडीएस शॉप्स की जांच करने का, इनमें जो खामियां थी उसको रिपोर्ट करने का डीएम साहब को, और कई बार उन पीडीएस शॉप्स पे कार्रवाई भी करी गई। तो ओवरऑल जो भी ये फंक्शनल है ये किया जाता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के द्वारा। तो फूड सप्लाई, सिविल सप्लाईज का जो रोल है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट उसको इंश्योर कराते हैं कि कहीं पर कोई गड़बड़ ना हो, कहीं पर मिलावट ना हो। और जो डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट सप्लाई ऑफिसर होता है उसकी भी एक भूमिका होती है डिस्ट्रिक्ट सप्लाई ऑफिसर की, जिसके थ्रू डीएम क्या कराते हैं, इन चीज़ों को लागू कराते हैं और तहसील से एसडीएम्स के थ्रू और आगे चीज़ों के एग्जीक्यूट कराना इनका काम है। इसके साथ बहुत सारे वेलफेयर हैं, जैसे ओल्ड पेंशन स्कीम्स हैं या फिर दिव्यांगों के लिए कोई स्कीम है जिसमें पेंशन दी जा रही है, और भी बहुत सारा राहत कार्य देने के लिए लोगों को स्कीम हैं। वो सारा का सारा वेलफेयर से रिलेटेड काम है, उसको भी देखा जाता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के द्वारा। सेंसस में जो आपको पता है भारत में हर दस वर्षों के बाद सेंसस होता है, वहां पर सेंसस में जिला स्तर पे जो हेल्प कराते हैं एक तरीके से सेंसस अधिकारी हो गए, वो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की जिम्मेदारी होती है। बहुत सारा कोऑर्डिनेशन का काम कराना विभिन्न विभागों में, मंत्रालयों में, डिस्ट्रिक्ट के अंदर, with in district, with in district बहुत सारा कोऑर्डिनेशन का कार्य होता है। जैसे एक कोऑर्डिनेशन तो है कि पुलिस, एसएसपी और district collector के बीच कोऑर्डिनेशन हो रहा है। दूसरा कोऑर्डिनेशन है कि तहसील स्तर पे डीएम और एडीएम, एसडीएम और तहसीलदार, ठीक है, ये नीचे तक जो लाइन है मैं आपको इसको बिल्कुल स्पष्ट रूप से बता देता हूँ, यहाँ पर ड्रॉ कर देता हूँ आपके लिए। तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, इनके लिए नीचे एडीएम्स रहते हैं, फिर तहसील स्तर पे अलग अलग तहसील प्रशासन होते हैं, टी वन जैसे और टी टू मैंने बता दिया आपको एग्जाम्पल के तौर पे। तहसील वन में एसडीएम, तहसील टू में एसडीएम, फिर इनके नीचे तहसीलों में भी आ, कई आपके क्या हो सकते हैं, सेक्शंस हो सकते हैं। एक तहसीलदार होते हैं यहीं पे, और अब तो तहसीलदार भी, एक तो तहसीलदार एग्जीक्यूशन के लिए और एक न्यायिक जुडिशियल तहसीलदार भी होने लगे हैं, क्योंकि रेवेन्यू के बहुत सारे क्या होते हैं, केसेस होते हैं। रेवेन्यू का मतलब है ज़मीन की खरीद फरोख्त से रिलेटेड बहुत सारे केसेस होते हैं, और उसमें नायब तहसीलदार से लेके और डीएम और डिविजनल कमिश्नर, ये सारे ही अधिकारी उसमें जज की भूमिका निभाते हैं, तो रेवेन्यू कोर्ट लगता है। तो ये मैंने बताया तहसीलदार। अब यहाँ पे और आपके नायब तहसीलदार और उनसे भी नीचे होता है रेवेन्यू इंस्पेक्टर, कानूनगो जिसे हम बोलते हैं, और उनसे भी नीचे होते हैं पटवारी या लेखपाल, अलग अलग राज्यों में बोला जाता है इन्हें।
तो ये आप देख रहे हैं डिस्ट्रिक्ट का आपको मैंने एक ओवरव्यू दे दिया। इसके अलावा बहुत तरीके के और कोऑर्डिनेशन हो सकते हैं। जैसे एक एग्जांपल बताता हूं आपको, आपने स्वामित्व स्कीम का नाम सुना होगा और वो लगाने के लिए आपकी पंचायती राज मिनिस्ट्री, साथ में स्वामित्व स्कीम की मैं बात कर रहा हूं, पंचायती राज मिनिस्ट्री जो है केंद्र की, साथ में आपके जो सर्वे ऑफ इंडिया देहरादून में ये संस्थान है ये, और जिला स्तर पे district collector या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की जिम्मेदारी है ये पूरा कोऑर्डिनेशन कराना। सेंट्रल का एक भारत सरकार की संस्थान सर्वे ऑफ इंडिया और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो नक्शे हैं, और स्वामित्व के थ्रू आपको पता है कि लोगों को रूरल एरिया में उनके गृह घर जो रह रहे हैं उनकी स्वामित्व दिया जा रहा है, उनका पोजेशन दिया जा रहा है और एक तरीके से नक्शे को इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से उनके पास पहुंचाया जा रहा है। अब ये अपने आप में बड़ा जटिल काम है। एक सेंटर का जो अमला है, एक संस्थान और डिस्ट्रिक्ट, तो ये पूरा कोऑर्डिनेशन कराना किसकी जिम्मेदारी है? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की। तो ये मैंने एग्जाम्पल के साथ आपको समझाया। इसमें लोकल और ड्रोन्स के थ्रू क्या किया जा रहा है, लोकल तहसीलदार और लेखपाल अपने नक्शे के दुरुस्त करते हैं, ड्रोन्स उड़ा के उसमें कैप्चरिंग करी जाती है, उनकी फुटेज रखी जाती है और फिर ई सर्टिफिकेट इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से जो लोगों को उनकी पोजीशन दी जा रही है। तो ये कार्य चल रहा है अनेक राज्यों में, अनेक स्तर पे। ये सारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट का एक कार्य है। तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, जैसे बहुत सारे फंक्शन है एग्रीकल्चर से रिलेटेड, इरिगेशन से रिलेटेड, बैंकों से रिलेटेड, वेटनरी से रिलेटेड, इन सब की मीटिंग्स लेना, इन सब की मीटिंग्स लेना डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का काम है और लगातार मीटिंग्स लेते हैं। और कई बार ऐसी भी चीज़ें देखने को मिलती हैं, सख्त कार्रवाई करते हैं यदि उन मीटिंग्स का आउटकम वो देखते हैं ठीक नहीं आ रहा है चीज़ों का। जैसे यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल लिया है कि bank manager incur DM's wrath over delay in Kisan credit card. तो बैंक मैनेजर्स को डीएम साहब के को भोजन का शिकार होना पड़ा, गुस्से का शिकार होना पड़ा। क्यों? क्योंकि इन्होंने कुछ ऐसी चीजें नहीं करी थी जो कि जरूरी था। जैसे यहां पर लिखा हुआ है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का नाम है और टफ डिसीजन लिया उन्होंने बैंक मैनेजर के खिलाफ in the wake of large scale complaints आ रही थी कि डिले हो रहा है और non preparation of Kisan credit card, किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड नहीं मिल रहा है। यहां तक कि डीएम जब सख्त होते हैं तो क्या कर सकते हैं ये देखिएगा, इकोनॉमिक डेवलपमेंट को संपन्न कराने के लिए, सुनिश्चित कराने के लिए DM can order, DM has order registration of FIR against the managers of UBI, Mo Ema and State Bank of India.
The matter was raised by district agriculture officer during the review meeting of the preparation of Kisan credit card, where it was informed that UBI ने failed to note of around 76 application for preparation of KCC। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं ये डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का काम है, कोऑर्डिनेशन का काम है, डेवलपमेंट का काम है। और जब डेवलपमेंट में कहीं भी ढिलाई होती है तो उसको सख्त रूप से खींच दिया जाता है उनके द्वारा तार को, और चीज़ें संपन्न होने लगती हैं। तो आपने देखा कितने सारे कार्य हैं, यहाँ पर मैंने आपको अनेक तरीके के कार्य बताए। इसके अलावा भी जैसा मैंने लेक्चर के शुरू में ही बताया था कि इसके ऊपर तो पीएचडीज हैं, बुक्स लिखी गई हैं, थीसिस हैं, तो पर शॉर्ट में आपको क्योंकि समझाना है और एग्जाम्पल्स के साथ समझाना है ताकि आप Public Administration के लिए तो तैयार हो ही और साथ में जीएस में भी इसका उपयोग करें, राइट। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं रूरल डेवलपमेंट का काम है। तो रूरल एरिया में अनेकों तरीके के डेवलपमेंट होते हैं, ठीक है। और डेवलपमेंट के लिए भी, क्योंकि डेवलपमेंटल फंक्शन को अलग एक जिसे हम कह सकते हैं एक बाइफर्केशन धीरे धीरे करा गया है, क्योंकि जो बहुत सारा बोझ था District Collector पे, तो changing role of district collector हम बोलते हैं, उसको भी मैं आपको समझाऊंगा एक अन्य वीडियो के माध्यम से। बहुत सारा जो वजन था District Collector पे, उसको कम करने के लिए डेवलपमेंटल जो फंक्शन है उसको अलग कर दिया गया। तो आपने डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट ऑफिसर और आपने चीफ डेवलपमेंट ऑफिसर और ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर और विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर ये जरूर सुने होंगे। यहाँ पर जो डेवलप रूरल डेवलपमेंट की जो बातें हैं, इसमें कोई एक ही विभाग अपने आप में पूर्णतः संपन्न नहीं है, बल्कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और बीडीओ, डीडीओ या सीडीओ और साथ में पंचायतों को भी मिलके कार्य करना पड़ता है। तो डेवलपमेंट से जो रिलेटेड कार्य है, बहुत सारी स्कीम को लागू कराना और खड़ंजे को निर्माण करना, पानी की व्यवस्था करना, ये सारे काम हैं। लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में पंचायतों के आने के बाद आपको पता है सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के द्वारा जो नाइनटीन नाइन्टी थ्री में लागू हो गया, उसके बाद हमने ये देखा है कि डीएम का जो कार्य है वो थोड़ा कम हो गया है। और कम होने का मतलब है कि थोड़ा उनका जो कार्य है मिल गया है अब हमारी ग्राम पंचायतों को, ग्राम सभाओं को, ठीक है। तो यहाँ परंतु ऑल ऑल टुगेदर कोऑर्डिनेट कराने वाली जो बात है वो तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के थ्रू ही होता है। और यहाँ तक कि प्लानिंग में जो आपकी डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी है और पंचायतों में, उनमें भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट अपनी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाते हैं लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को संपन्न कराने में, पंचायतों को सही से लागू कराने में। और इसके अलावा भी पंचायत लेवल पे भी जो चुनाव हो रहे हैं और निकाय लेवल पे भी जो चुनाव हो रहे हैं अर्बन एरियाज में, उनकी भी जिम्मेदारी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट पर ही आती है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी।
तो नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर जो है उसके थ्रू जो भी इंफॉर्मेशन जाएगी जिला स्तर से, उसको सुनिश्चित कराना, लगातार इंफॉर्मेशन को अपडेट कराना, वह भी कार्य डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के द्वारा होता है। और ये तो एक चीज़ है, जैसे जैसे अब चीज़ें टेक्नोलॉजी आ रही हैं, जैसे आपने देखा होगा कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होती है, और कोविड के समय आपने देखा होगा कि मिस्टर मोदी जो हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी हैं, प्रधानमंत्री मोहित महोदय ने कोविड नाइन्टीन के समय कई बार डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स के थ्रू ऑनलाइन क्या किया है, संवाद किया है। तो ऐसी बहुत सारी नई इंफॉर्मेशन रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनको भी संपन्न कराना डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का काम है। अब ये तो मैंने आपको कुछ इसमें से फंक्शन बताए हैं और कॉम्पैक्ट रूप में इसको बताने के लिए मेरे पास जो तरीका था उसको मैंने यूज़ किया। इसके अलावा जब आप पढ़ेंगे इसको लेक्चर्स में तो ये बहुत ही डिटेल टॉपिक है, इसका हिस्टोरिकल ओरिजिन क्या है, साथ में क्या चेंजेस आए हैं, क्या इसको और ज़्यादा चेंज करना चाहिए district collector, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की पोस्ट को, और क्या ये वो टॉर्टोइज है जिसके ऊपर पूरा का पूरा शासन चलता है। ठीक है, तो जैसे एक मान्यता कहा जाती है कि एक कहावत है भारत में कि भाई कंट्री के देश के स्तर पे, राष्ट्र के स्तर पे, अगर मैं नेशन की बात करूं, राष्ट्र के स्तर पे, देश के स्तर पे, ठीक है, तो वहाँ पर तो पीएम और प्रोविंस में या स्टेट में सीएम और जिले में डिस्ट्रिक्ट में डीएम। तो ये बात बहुत हद तक सार्थक है, इसको हम मान सकते हैं कि ये ये सच है, क्योंकि इतने बड़े फंक्शंस हैं। ये कुछ फंक्शंस मैंने आपको बताया, मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। इसी के साथ ऐसे ही अन्य रोचक Public Administration से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए have a look on this space. Till then, जय हिंद, जय भारत।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।